यह कहानी है दो बच्चों की जो एक गाउं में रहते थे उन में से एक छे साल का था और एक दस साल का दोनों बहुत अच्छे दोस्ते बिल्कुल छोले के जय और वीरू जैसे दोनों हमेशा साथ साथ रहते साथ साथ खेलते साथ साथ खाते पीते साथ साथ नाते दोते नहीं तो एक दिन वो दोनों गाउं से थोड़ा दूर निकल गए और खेलते खेलते उनमें से जो बड़ा बच्चा था, दस साल वाला, वो एक मोई में गिर गया गिर गया और जोर जो उसे चीखने चिताने लग गया, उसको तैरना नहीं आता अब जो दूसरा बच्चा था, छोटा था, छोटा था, छे साल का, उसने अपने आसपास में देखा और उसको कोई नजर नहीं आया, उसको कोई नहीं देखा, जिसको कि वो बुला सके हेल्प के लिए और फिर उसकी नजर पड़ी एक बाल्टी पे, जिसके एक रसी बंदी हुई थी उसने एक सेकंड भी वेस नहीं किया, उस बाल्टी को उठा करके फ्ले में फैट दिया और अपने दोस्त को बोला के पकड़ ले इसको, उसके दोस्त ने पकड़ा, और वो अपनी पूरी ताहट लगा करके पागलों की तरह उसको कीचने लगा, खीच तरह, खीच तरह, खीच तरह, खीच तरह, अपनी पूरी जान लगा दी उसने, छोटे चे साल के, और दस साल अए बा cheapest को पकड़ा हुआ था खीस तरा खीस तरा और तब तक नहीं रुका जब तख उसने अपने दोस्त को बचा ने मुझा जब तक उबाष नागा है अब यहाह तक तो ठीक था यहाह तक तो यह घानजी समझ आती है लेकिन हुआ क्या कि जैसे ही एदो बच्चे जब दोनों एक हो गए, जब भार आए और आकर के गले मिल रहे, रो रहे, और खुश हो रहे, एक तरफ से उनको डर भी लग रहा था दर था कि अब गाओं जाएंगे तो बहुत बिटाई होगी, जब उनको बताएंगे कि ऐसे हम कुए में गिर गए और ये सब चीजे होई, लेकिन मज़े की बात है, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, वो जब गाओं गए, और जा करके उन्होंने अपने घरवालों को बताया, बाकी दूर की बात है, लेकिन एक आदमी था उस गाओं में, उसने विश्वास कर लिया, उनको सब रहीम चाचा कहते थे, उस गाओं के सबसे समझदार मुज़ूर्गों में से एक, और सब को लगा कि यार ये कभी जूट नहीं बोलते हैं, अगर ये कह रहे हैं तो जरूर कोई कोई नो कोई बात होगी, कोई नो कोई वज़े होगी जिस वज़े से ऐसा कह रहे हैं, और फिस सारे गाओं वाले इखटे हो करके उनके पास में गए, और जा करके बोले कि देखो जी हमें तो कुछ समझ आ नहीं रहा, आप ही बता दो कि ऐसा कैसे हो सकता है, तो उनको हसी कर भाया अधरी ही, वो बोले कि यार इसमें मैं क्या बता हूँ, बच्चा बता तो रहा है, उसने एक कैसे किया, बाल्टी को उटा गरके कुए में फैका, उसके दोस्त ने बाल्टी को पक्छा, उसने रसी को कीचा, और अपने दोस्त को बचा لिया, तो आपको बता तो है तो पर उसने कैसे किया। बच्चा बता तो रहा है। इसमें मैं क्या बताओं। तो सारे गाउओवाले उनकी शक्वफरी देख रहे ह। फिर कुछ देर बाद वो बोले कि सवाल ये नहीं है कि वो छोटा सा बच्चा ये कैसे कर बाया। सवाल ये है कि वो ये क्यों कर पाया कि उसके अंदर इतनी दागत कहां से आई और बोले इसका सिर्फ एक जवाब है सिर्फ एक कि जिस वक्त उस बच्चे ने ये किया उस ताइम पे उस जगे पर दूर दूर तक कोई नहीं था उस बच्चे को ये बताने वाला कि तू ये नहीं कर सकता कोई नहीं था कोई नहीं यहां तक की वो खुद भी नहीं वो खुद भी नहीं कि वो खुद भी नहीं